नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है GSManch पर। साथियों मेरा नाम है मंगेश कुमार और आप हैं मेरे साथ में। आज के इस Session में साथियों हम लोग डिस्कस करेंगे, ये आप जो वीडियो देख रहे हैं ये वीडियो है ईरान की। ईरान में साथियों यहां पर इस टाइम बड़े पैमाने पर महिलाओं के द्वारा प्रोटेस्ट किए जा रहे हैं। आखिर क्यों ये प्रोटेस्ट किए जा रहे हैं, क्यों ईरान में आग भड़क रही है, तो इस सारे इश्यू को बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिवली हम डिस्कस करेंगे दोस्तों। तो आप वीडियो पर लास्ट तक बने रहिएगा और अगर अभी तक चैनल SCBRIBE नहीं किया है तो SCBRIBE कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा साथियों, है ना। यहां पर आप जो पिक्चर देख रहे हैं ये ईरान की एक महिला है, 22 वर्षीय महिला है, इनकी डेथ हो जाती है पुलिस कस्टडी में। क्यों डेथ हो जाती है? इनकी डेथ इसलिए हो जाती है क्योंकि यहां पर जो ईरान में कानून है हिजाब को लेकर के बहुत ही स्ट्रिक्ट कानून है कि अगर कोई भी महिला अगर हिजाब नहीं पहनती है, कानून इस्लामिक कानून को फॉलो नहीं करती है, तो उनको जेल में डाल दिया जाता है। तो इसी आधार पर इनको भी अरेस्ट कर लिया गया था और अरेस्ट करने के बाद में इनकी पुलिस कस्टडी में ब्रूटली इनको पीटा जाता है और बाद में ये कोमा में चली जाती है। 3 दिन के बाद हॉस्पिटल में इनकी डेथ हो जाती है। ये तो था मामला। और इसके बाद में पूरे ईरान में हिंसा भड़क जाती है, महिलाएं अपने बालों को काट करके विरोध प्रदर्शन करती हैं, हिजाब को उतार करके फेंक देती हैं। यहां पर आप जो ये इस वीडियो को देखिए आप लोग, ये देखिए यहां पर इस तरह से आ, ये जो आग पूरे ईरान में आग भड़क रही है साथियों, है ना। इसके अलावा आप यहां पर इस वीडियो को भी आप देख सकते हैं। तो इस पूरे इश्यू में क्या है आगे हम चलिए डिस्कस करते हैं। अब जो है साथियों मामला ये है कि यहां पर अब जो है बड़े पैमाने पर पूरे ईरान में आग भड़क चुकी है, है ना। अब देखिए आगे बढ़ने से पहले आप लोकेशन देखिए। सबसे पहले ईरान है कहां। ईरान की अगर बात करें तो यहां पर आप जो येलो कलर का ये पिक्चर देख रहे हैं, ये मैप जो है ये है ईरान। इसके अलावा इसी को थोड़ा सा बड़े मैप में देखिए, यहां पर ये ईरान है, तेहरान इसकी कैपिटल है और कैस्पियन सी से ये इधर इसकी बाउंड्री टच करती है, नीचे Persian Gulf, Gulf of Oman, यानी कि कह सकते हैं middle east का एक देश है। तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और सऊदी अरबिया, इसके अलावा इराक, आर्मेनिया, अजरबैजान, इन सभी से ईरान की जो है बाउंड्री लगती है साथियों। भारत के कॉन्टेक्स्ट में भी बहुत इंपॉर्टेंट है ईरान, क्योंकि आप जानते ही हैं भारत अपने यूज के लिए जो ऑयल इंपोर्ट करता है उसका एक तिहाई जो ऑयल है वो ईरान से इंपोर्ट करता है। तो यहां पर इतने बड़े स्केल पर जो हिंसा और आग भड़क रही है उससे जरूर भारत की इकोनॉमी पर बहुत बड़ा असर पड़ने वाला है दोस्तों, है ना। सबसे पहले आप जानिए हिजाब होता क्या है, फिर पूरे मामले को डिस्कस करेंगे। देखिए इस्लामिक कानून में या इस्लाम का ये एक तरह से मुस्लिम विमेन्स के द्वारा जो पहनावा है, ये एक तरह से पहनने वाला, पहनने वाला यानी कि सर को ढकने का एक कपड़ा होता है। यहां पर आप देख सकते हैं अलग-अलग पहनावे होते हैं मुस्लिम महिलाओं के। बुर्का होता है, निकाब, बुर्का इस तरह से होता है पूरे ऊपर से लेकर के नहीं एड़ी से चोटी तक का पूरे बॉडी को कवर किया जाता है, इसको बुर्का बोलते हैं। केवल आंख ही आंख दिखाई देती है। जबकि निकाब की बात करें तो निकाब में फेस को ढका जाता है, है ना, केवल फेस को ढका जाता है और आईज ही दिखाई देती है। जबकि हिजाब में क्या होता है, हिजाब में साथियों एक स्क्वायर जो एक स्कार्फ यानी कपड़ा होता है जिसमें पूरे हेड को और गर्दन को कवर किया जाता है हिजाब के तहत, है ना। इसके अलावा चादर होती है जिसमें चादर की तरह पूरी बॉडी को लपेटा जाता है, फुल बॉडी को क्लोक यानी कि चादर की तरह लपेटा जाता है। और एक होता है शाइला, शाइला में एक लॉन्ग स्कार्फ होता है जिसमें अपने हेड के अराउंड इसको लपेटा जाता है। एक जो दूसरा पहनावा वो अल अमीरा है, एक है, ये दो टुकड़ों में एक हेड स्कार्फ होता है जिसको मैं सर को ढका जाता है और गर्दन को। इसके अलावा जो दूसरा एक और जो लास्ट पहनावा वो है खीमर। खीमर में क्या होता है साथियों, इसमें शोल्डर्स, हेड्स को कवर किया जाता है और गर्दन को कवर किया जाता है ताकि बिल्कुल हेयर दिखाई ना दे। तो ये तो है पहनावों की बात। अब चलिए यहां पर आप देख सकते हैं ये वो महिला है जिसका नाम है महसा महसा अमीन, और इनकी, इनकी जो है पुलिस कस्टडी में डेथ हो जाती है। पुलिस कस्टडी, कस्टडी में नहीं होती है, इनको पुलिस कस्टडी के दौरान ब्रूटली इनको पीटा जाता है, वॉयलेट, क्योंकि इन पर आरोप लगाया गया था इन्होंने इस्लामिक नेशंस का जो ड्रेस कोड है उसको फॉलो नहीं किया है, उसको वॉयलेट किया है। और उसके बाद में यहाँ की जो मॉरलिटी पुलिस है, मॉरलिटी पुलिस मतलब यहाँ की पुलिस की एक यूनिट है दोस्तों, जो इसी चीज को यानी कि पूरे इन इस्लामिक ड्रेस कोड को फॉलो करवाती है कि अगर कोई नहीं इस ड्रेस कोड को फॉलो नहीं करता तो उसको अरेस्ट कर लिया जाता है। इन्होंने इसके लिए एक पुलिस का गठन कर रखा है ईरान ने, है ना। यहां पर आप आगे यहां पर देख सकते हैं ये है, और पुलिस कस्टडी में इस तरह से आकर के हॉस्पिटल में इनकी डेथ हो जाती है तीन, तीन चार दिन के कोमा के बाद में। इस तरह से पूरे ईरान में ये सब भड़क रहे हैं, यहां पर प्रोटेस्ट हो रहे हैं। महसा अमीनी की बात करें तो उसके बाद में इनके जो प्रोविंस है कुर्दिस्तान, यहां पर शुरुआत होती है मास प्रोटेस्ट की, और धीरे धीरे ये जो प्रोटेस्ट है पूरे तेहरान में और तेहरान के बाहर यानी कि पूरे ईरान में फैल जाता है। इनकी जो डिमांड है, जो प्रोटेस्टर्स हैं, इनकी डिमांड है डेथ टू द डिक्टेटर, यानी कि जो तानाशाह है यहाँ का ईरान का, उसकी, उसको फांसी दी जाए, ये इनका मांग है। अब बात करते हैं ईरान के क्या रूल्स हैं क्लॉथ्स को लेकर के। देखिए इस्लामिक रिपब्लिक एक ये ईरान जो है एक इस्लामिक रिपब्लिक कंट्री है, धार्मिक देश है और शिया बाहुल देश है। यहाँ शिया बाहुल यानी कि इस्लाम में जैसे कि दो संप्रदाय होती हैं, शिया और सुन्नी, तो जो ईरान में शिया धर्म को माना जाता है, है ना। और यहां पर इन्होंने एक अपना कानून बना रखा है, उसके लिए ड्रेस कोड है और उसको फोर्सफुली ये लागू करवाते हैं। महिलाएं जो पब्लिक प्लेस में बिना हेड स्कार्फ्स के नहीं निकल सकती हैं, बिना हिजाब के नहीं निकल सकती, उनको हिजाब पहनना ही पड़ेगा। इसके अलावा टाइट ट्राउजर्स, रिप्ड जीन्स और ऐसे कपड़े जो उनके घुटनों को दिखाएं या फिर ब्राइटली कलर यानी कि चमकीले कलर के कपड़े, चमकदार कपड़े ये नहीं पहन सकती हैं। ये पूरी तरह से यहाँ के आउटफिट्स पर प्रतिबंध है। ये तो रही इनके क्लॉथ्स के जो रूल्स हैं। अब बात करते हैं हिस्ट्री की, क्या इस तरह से जो ये कानून है कब लाया गया था, कब नहीं लाया गया था। देखिए चलिए साथियों अब बात करते हैं इसके बारे में। तो देखो यहां पर 1936 से पहले पहलवी शाह का शासन हुआ करता है ईरान में। ये शासन यहाँ पर ये किंग होकर होते हैं एक तरह से, पहलवी शाह इनका रूल हुआ करता है। तो 1936 से पहले इन्होंने 1936 आते आते इन्होंने एक कानून बनाया और कानून के तहत ये अपने देश को मॉडर्न बनाना चाहते थे, आधुनिक रास्ते पर लाना चाहते थे और अपनी एक अलग नेशनल आइडेंटिटी स्थापित करना चाहते थे, है ना। इसके लिए इन्होंने 1936 में जो ये स्कार्फ वगैरह होते हैं ना, बुर्का, स्कार्फ, हिजाब, इस सब पर प्रतिबंध लगा दिया और महिलाएं अब अपना कोई भी व्यक्ति यूरोपियन कंट्रीज में जैसे ड्रेस हैं वो सब पहन सकते थे, है ना। कोई भी किसी तरह का कोई जरूरी नहीं था हिजाब पहने ना पहने, बुर्का पहने ना पहने, है ना, और इस व्हीलिंग को ये लोग यूज करें या ना करें, कोई दिक्कत नहीं थी। इसको सबको इन्होंने प्रतिबंध कर दिया और पूरी तरह से अपने देश को मॉडर्न बनाने की इन्होंने कोशिश करी 1936 में। लेकिन उसके बाद में आप जानते ही हैं 1939 आते आते हो क्या शुरू हो जाता है, वर्ल्ड वॉर सेकंड शुरू हो जाती है। और वर्ल्ड वॉर सेकंड के दौरान यहां पर रशिया और ब्रिटेन का यहां पर शासन, मतलब ब्रिटेन ने इनको उपनिवेश बनाना शुरू कर दिया था। और उसके बाद में सेकंड वर्ल्ड वॉर के दौरान फर्स्ट पहलवी शाह को देश से निर्वासित करवा दिया जाता है और इनके बेटे, जो छोटे बेटे मोहम्मद रजा पहलवी, इनका शासन यहां पर स्थापित होता है। तो मोहम्मद जब रजा पहलवी यहां पर शासन स्थापित करते हैं, यहां पर अपने जो पिता की गद्दी लेते हैं, तो उसके बाद में इनके जो पिता के द्वारा जो रूल बनाया गया था ना, यूरोपियन ड्रेस कोड्स और यूरोपियन पहनावे को फॉलो करना और देश को आधुनिक बनाना, इस सब पर धीरे धीरे प्रतिबंध लगा दिया गया, इन्होंने बंद कर दिया गया। और इन्होंने इस सब चीज को यानी कि हेड स्कार्फ वगैरह और कुछ इस्लामिक ड्रेस कोड्स वगैरह इन्होंने लागू करने शुरू कर दिए। शुरुआत में इन्होंने इसको यानी कि जो यहाँ की जो विमेन्स थी उन्होंने कॉन्शियसली इसको अपनाया, धीरे धीरे इसको फोर्सफुली अपनाया जाने लगा। कुछ ने इसकी मर्जी से, कुछ ने गैर मर्जी से यहां पर आया, मतलब इस सबको अपनाना शुरू कर दिया। 1970 आते आते दोस्तों यहां पर इस तरह से चीजें बहुत ज्यादा बड़े स्केल्स पर यह सब लागू कर, कर, लागू किया जाने लगा। अब होता क्या है, 1979 में यहां पर होती है इस्लामिक क्रांति, जिसको ईरानियन क्रांति बोला जाता है। और ये ईरानियन क्रांति साथियों इस दिशा में एक मतलब पूरा जो टर्न लेता है यहां पर जो है इस हेड स्कार्फ्स और इसके अलावा इन हिजाब चीज को लेकर के, क्योंकि यहां पर होता क्या है इस इस्लामिक क्रांति के दौरान यहां पर जो पहलवी वंश का जो शासन चला आ रहा था ना, इसके खिलाफ ईरानियन क्रांति होती है, ईरान की क्रांति। और ये ईरान की क्रांति मैं आपको बता दूं दोस्तों, फ्रांस की क्रांति के बाद में इसको दूसरी सबसे महान क्रांति के रूप में जाना जाता है, ईरान की इस्लामिक क्रांति को। 1979 में होती है। उसके बाद में ईरान को जो इस्लामिक गणराज्य घोषित कर दिया जाता है और यहां के जो शासक बनाया जाता है अयातुल्ला खुमैनी को। अयातुल्ला खुमैनी ने बाद में इन चीजों को पूरी तरह से फॉलो किया और एक कानून स्थापित कर दिया गया और कानून के तहत यहां पर यह कह दिया गया कि अगर कोई भी जो यहां की विमेन है वो हिजाब नहीं पहनेगी या फिर ईरानियन ड्रेस कोड्स को फॉलो नहीं करेंगे, उनको जेल की सजा सुनाई जाएगी, फाइन लगाया जाएगा। इनको, इनके जो कानून में तो कहा गया था कि दो महीने की जेल का यानी कि प्रिजन सेंटेंस इनको दिया जाएगा, लेकिन ये सब कागजों में है साथियों। यहाँ पर 1979 के बाद में यानी कि पोस्ट रिवॉल्यूशन एरा के बाद में लगातार विरोध प्रदर्शन यहाँ पर टाइम टू टाइम होते रहे हैं और इनके बाद में कई जो प्रोटेस्टर्स हैं उनको जो है गिरफ्तार कर लिया गया, अरेस्ट करके इनको जेल में डाल दिया जाता है और लगभग दस दस सालों तक ये जेल में ही रहते हैं। तो इतना कड़ा कानून यहां पर लागू कर रखा है और एक तरह से यहां पर तानाशाही स्थापित कर रखी है। राइट्स वगैरह बिल्कुल किसी मायने में कुछ भी लागू नहीं हो पाता है यहां पर। तो इस वजह से इन्होंने ये सब कानून के तहत इनको स्थापित कर दिया गया था। और जो है post revolution era, post revolutionary era का मतलब है यानी कि ईरान की जो इस्लामिक क्रांति हुई थी 1979 के बाद में, उसके बाद में साथियों यहां पर जो है ये तमाम जो चीजें हैं लगातार होती रही हैं, है ना। तो ये तो थी कि तब से आज तक जो है यहां पर, और इसी चीज के लेकर के अब जो महिलाएं जो यहां की जो ये 22 वर्षीय जो महसा अमीन जो नाम है इनका, इन्होंने ये एक्चुअली बाहर निकली थी पब्लिक प्लेस में और इन पर आरोप था कि इन्होंने जो ड्रेस कोड है, इस्लामिक ड्रेस कोड जो कानून है, उसको बहुत अच्छे से फॉलो नहीं किया और इस आधार पर इनको गिरफ्तार किया गया था और बाद में इनको पुलिस कस्टडी में रखा गया, जहां पर इनको ब्रूटली इनके साथ में व्यवहार किया गया, इनके मिसबिहेव किया गया, पीटा गया इनको इस चीज को फॉलो करवाने के लिए। लेकिन आ, बाद में अस्पताल में आकर के इनको तीन दिन तक कोमा में रहती हैं और इनका डेथ हो जाती है। एक बात मैं आपको बता दूं, देखिए ईरान एकमात्र ऐसा देश है पूरे वर्ल्ड में, पूरी दुनिया में, जहां पर चाहे किसी भी धर्म के लोग हों, चाहे किसी भी धर्म की महिलाएं हों, इस्लामिक हों, इस्लाम को फॉलो करती हों या गैर इस्लामिक धर्म को फॉलो करती हैं, उनको ये जरूरी है कि वो यहाँ यानी कि ईरान के अंदर हेड स्कार्फ पहनेंगी, हिजाब पहनेंगी, ये जरूरी है पूरे ही एंटायर कंट्री में। और ये पूरी कंट्री में ये कोड लागू है, इनका ड्रेस कोड, और एकमात्र ऐसा देश है चाहे मुस्लिम, यानी कि क्योंकि अन्य देशों में ऐसा बाउंडेशन नहीं है, मैंडेटरी नहीं है कि मुस्लिम्स के अलावा नॉन मुस्लिम जो महिलाएं वो हिजाब पहने, बुर्का पहने, लेकिन यहां पर ईरान में चाहे मुस्लिम्स महिला हो या फिर गैर मुस्लिम महिला हो, उनके लिए जरूरी है। तो ये था सारे साथियों पूरा इश्यू, और इसी को लेकर के अब जो है ईरान में बड़े पैमाने पर आग भड़क रही है, लोग, महिलाएं जो, और यहाँ पर जो, और इसके अलावा जो और प्रोटेस्टर हैं वो बड़े पैमाने पर यहाँ पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं इन सब चीज़ों को लेकर के, है ना। ये सब आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ में साथियों वीडियो का एंड करते हैं, सेशन का एंड करते हैं। उम्मीद करता हूं आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा, आपको बहुत।